नाज़रीन आदाब। ज़िंदगी छोटे छोटे लम्हों को जोड़कर बनी है। ज़िंदगी का गुजरता हुआ हर पल बेहद कीमती है, इसलिए हर लम्हे को जी भरकर जी लेना चाहिए। हमारा ये प्रोग्राम भी वही छोटे छोटे पलों को और लम्हों को जोड़कर बना है और इसका नाम है Kuch Lamhe Fursat Ke। नाज़रीन, अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए हर हफ्ते हम आपकी मुलाकात करवाते हैं कुछ ऐसे लोगों से, एक्सपर्ट से, जो हमें अलग अलग तरह की जानकारी फराहम करते हैं, जिसे अपनी ज़िंदगी में अपनाकर हम अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकते हैं। आज भी हम आपके लिए कुछ ऐसी ही मालूमात लेकर हाजिर हुए हैं। तो चलिए आगाज़ करते हैं आज के अपने इस प्रोग्राम का। नाज़रीन, इस खुदा ने जब दुनिया को खल्क किया तो अपनी तमाम मखलूक़ात को इतनी बारीकी और ख़ूबसूरती के साथ तराशा कि उसकी खुदाई साफ़ तौर पर नुमायाँ नज़र आई। खुदा का शुक्र है कि उस खुदा ने हमें इन तमाम मखलूक़ात के मुकाबले फ़ौक़ियत बख्शी, तभी तख्लीक़ी लिहाज से शायद हम ज़्यादा काबिल हैं। नाज़रीन, तख्लीक़ी सलाहियतों के फ़ितरी रुझानात की अगर हम बात करें तो केव पेंटिंग्स में, कदीम ज़माने की कहानियों में और मुसव्वरी में हम इसे पाते हैं। आज हम आपको लेकर आए हैं एक ऐसे ही आर्टिस्ट के पास जो कैनवास पर जब ब्रश से रंग भरती हैं तो जैसे तस्वीरें बोलने लगती हैं। तो आइए करते हैं उनसे मुलाकात। तो आइए नाज़रीन, आपकी मुलाकात करवाते हैं मोइन फ़ातिमा साहिबा से, जो रंगों के ज़रिए ज़िंदगी को और ज़्यादा हसीन तरीन बनाने में लगी हुई हैं। तो आइए करते हैं अपने शो में उनका खैर मकदम। आपका बहुत बहुत खैर मकदम है हमारे प्रोग्राम में। अच्छा, सबसे पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि आपको मतलब ये रंगों का शौक़ कैसे हुआ, आपने शुरुआत कैसे की इस फील्ड में आने की?
मैं वैसे तो बचपन से ही कुछ कलरफुल चीज़ें बनाती थी, जैसे मोतियों का काम करती थी, उनसे अंगूठियाँ और ज्वेलरी बनाती थी। उसके अलावा कुछ ना कुछ घर में कुछ क्रिएटिविटी का काम ज़्यादा करती थी, जैसे सिलाई करना है, कुछ डिज़ाइनिंग करनी है उसकी। और उसके अलावा स्कूल में ड्राइंग में मुझे बहुत इंटरेस्ट आता था। मेरी मैडम के रूम में ये जो बी प्रभाकर की पेंटिंग्स लगी होती थी अक्सर, उन्हें मैं देखती थी तो मुझे बड़े अच्छी लगती थी, ये लगता था यही सबसे बड़ी आर्टिस्ट हैं।
जी। हम्म।
तो वो देख के भी शौक़ पैदा हुआ थोड़ा थोड़ा। फिर घर में मेरे मेरे भाई बहुत ही अच्छी पेंटिंग बनाते थे और वो उनका जामिया में एडमिशन होता है और उस, उनको यहाँ पर काफ़ी और आर्टिस्ट मिलते हैं, रामाचंद्र नायर, परमजीत सिंह यहाँ पर थे, जतिन दास थे उस ज़माने में।
हम्म।
तो उन उनका जब मैंने पेंटिंग में देखा कि प्रोग्रेस हो रही है बहुत ही अच्छे से, और फिर मैंने उनसे कहा कि मुझे भी पेंटिंग करनी है। मैं ट्वेल्थ में थी उस ज़माने में, तो वो यहाँ से कैनवस लेके जाते हैं, तो मैंने कैनवस एक पेंट किया था तो वो उनको बहुत अच्छा लगा, उसमें मदर एंड चाइल्ड बनाया था मैंने। तो मेरे भाई ने कहा कि नहीं आप भी जाएंगी और मैं आपको भी लेके जाऊंगा, और वो लेके आए और ऐसा ही हुआ यहाँ पर।
और मैंने यहाँ पर बीएफए में दाखिला लिया, 83 में मेरा दाखिला हुआ बीएफए में। उसके बाद यहाँ पर मैंने लगातार कुछ ए रामाचंद्रन नायर मेरे जो टीचर थे वो बड़ा इंटरेस्ट लेते थे हमारे साथ, हमारी क्लास के साथ बहुत इन्वॉल्व रहते थे और हमने काम को हमें बहुत अच्छे से सिखाया उन्होंने। और मेरे भाई ने मेरा एडमिशन कराया यहाँ और उन्होंने भी साथ साथ लगे रहे कि कुछ ना कुछ कैनवस बड़ी अच्छी अच्छी ला के देते थे, कलर अच्छे अच्छे ला के देते थे, उसके ज़रिए ही काम हो पाया बहुत अच्छा। और लगातार वो मेरे लिए मॉडल भी बनते थे घर में कभी कभी। उस तरह से काम चलता रहा। बीएफए किया, बीएफए में मैंने टॉप किया और वो एमएफए तक चला, मैंने एमएफए में भी टॉप किया। उसके बाद एक ही हफ्ता हुआ था मेरा स्कूल में एडमिशन हो गया। वो स्कूल में एडमिशन नहीं, स्कूल में मेरा अपॉइंटमेंट हुआ और वो रामचंद्र नायर से मैं मिलने आई तो मैंने कहा जो पहले काम कर रही थी वो बहुत दुखी हैं, तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा करो वहाँ मत जाओ, यहाँ आना मंडे से। तो मैं यहाँ आई और उस तरह से मेरी जामिया में फ़ाइन आर्ट डिपार्टमेंट में शुरुआत हुई। एज ए मैंने काम करना शुरू किया, यहाँ ए रामचंद्र नायर के अंडर में ही टीचिंग करना शुरू की और धीरे धीरे लेक्चररशिप और एसोसिएट प्रोफेसर में आज हूँ। इस टाइम मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हूँ पेंटिंग की और मैंने बहुत सारे शोज़ किए हैं पेंटिंग के। इस तरह से मेरा शो का दौर भी चलता रहा और ग्रुप शोज़ तो मैंने बेपनाह किए। और उसके बाद मैंने परफॉर्मिंग आर्ट भी किया। परफॉर्मिंग आर्ट में क्या होता है कि हम अपने आप कुछ आर्ट करते हैं और उसको परफॉर्म करते हैं। तो हमारे यहाँ एक ग्रुप आया हुआ था जापान से, तो उन लोगों ने जब मेरी परफॉर्मिंग देखी तो मुझे इनवाइट किया जापान में। तो मैं टोक्यो में, ओसाका में, नागानो में भी मैंने परफॉर्मिंग की। उसके अलावा फिर एक मुझे बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म मिला। मैं देखती थी कि वैन गॉग ने एक वर्चुअल आर्ट पे काम किया है, तो मैं सोचती थी कैसे किया, लेकिन अचानक ही एक मेरे स्टूडेंट के ज़रिए एक फ़ोन आता है कि मैम हम आपको वर्चुअल आर्ट के लिए इनवाइट करवाना चाहते हैं, तो उन्होंने इनवाइट किया। उसके अलावा ऑयल पेंटिंग में पेंटिंग बनाती हूँ। पेंटिंग में मैं फिगरेटिव पेंटिंग ज़्यादा बनाई मैंने और शुरू की जो पेंटिंग्स थी मैं सोचती थी क्या सब्जेक्ट लूँ, किस तरह से बनाऊँ, तो मैंने वुमेन एट वर्क एक टॉपिक चुना और उस पर मैंने लगातार रिसर्च की और पेंटिंग बनाई। तो एक रिक्शा पोलर मैंने बनाई है पेंटिंग और कारपेंटर वुमेन बनाई और जूस मेकर बनाई। इस तरह से पूरी सीरीज़ बनी जो बहुत ज़्यादा पेपर्स में आया, मेरे इंटरव्यूज़ भी आए, डीडी पे भी मेरा इंटरव्यू आया और उस तरह से ऐसा लगा कि काम करते रहो तो कुछ ना कुछ होता चला जाएगा। तो काम करते चले गए और कुछ ना कुछ एग्जीबिशंस वगैरह होती चली गई और आज तक हो रही हैं। अभी भी हमारा एक शो हमारी गैलरी है, बहुत अच्छी है, M F Hussain art gallery, तो वहाँ चल रहा है इस टाइम। ऐसे धीरे धीरे होता रहा और चलता रहा।
हम्म हम्म। अच्छा, हम ये देख रहे हैं कि आपने जो ये पेंटिंग्स बनाई हैं इसमें ग्रीन कलर का बहुत मतलब यूज किया है, तो इसकी कोई खास वजह?
इसकी ख़ास वजह है क्योंकि मैं दिल्ली में देखती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा गर्मी होती है और बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन भी, इस टाइम भी बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। तो उस तरह के माहौल में हम जब पेंटिंग करते हैं तो उतना मज़ा मतलब हम काम तो करते हैं लेकिन उतना मज़ा नहीं आता जितना हम उत्तराखंड में, मेरा घर काशीपुर में है तो वहाँ पर जब हम काम करते हैं तो उसका मज़ा अलग होता है। और हमारी आँखों ने नैनीताल को देखा है, नैनीताल में हर तरफ हरियाली है, तो मुझे लगता है वो असरात मेरी पेंटिंग में यहाँ पर आने लगे हैं। और हर पेंटिंग में ग्रीन कलर का ज़्यादा इस्तेमाल है, तो वहीं का असर है ये, मुझे ऐसा लगता है। मुझे दिल्ली में तो वैसे मेरा दिल्ली में भी जो घर है मुजीब बाग में, तो वहाँ पर भी मुझे हरियाली नज़र आती है। तो ये सारी चीज़ें उन्हीं का इफ़ेक्ट होते हैं, कहीं ना कहीं बैकग्राउंड में जो चीज़ें चल रही होती हैं वही फोर फोरग्राउंड में आती हैं और जो चीज़ें हम देखते हैं वही बनाती हूँ मैं, उससे हट के नहीं बनाती। जैसे इस तरह का माहौल है और या ये भी मैंने देखा, एक मैं यहाँ पे कालका जी गई तो वहाँ पे एक लकड़ी का घोड़ा था जिस पे एक औरत बैठी थी और झूला, बच्चे झूल रहे थे, चल रहा था वो, उसमें एक औरत भी बैठी थी। तो मैंने कहा ये सारी औरतें बैठ सकती हैं, तो इस तरह से ये पेंटिंग बनाई। इस तरह से डिफरेंट टाइप के टॉपिक हैं, जैसे सेलिब्रेशन को लेके भी पूरी सीरीज़ बनाई मैंने, जिसमें मेहंदी लगा रही हैं, चूड़ी पहन रही हैं, बच्चों को चूड़ियाँ पहना रही हैं, फूलों से मालाएँ बना रही हैं, उस तरह के टॉपिक भी हैं। तो ये एज जनरल टॉपिक लेती हूँ, उस पर पेंटिंग करती हूँ और मुझे बहुत मज़ा आता है उन सब चीज़ों में।
अच्छा, आपने जो है अपना एक शौक़ के ज़रिए शुरू किया काम, पेंटिंग आपका शौक़ रहा हमेशा और आज आप एक कामयाब हैं, मतलब एक मकाम आप पा चुकी हैं। अगर कोई इस फील्ड में आना चाहे, पेंटिंग का शौकीन है, ख़ासतौर से अगर ख़वातीन की भी बात करें तो क्या करना होगा?
ख़वातीन तो वैसे आर्ट हर ख़वातीन में होता है और मुझे लगता है जब वो खाना बनाती हैं तब भी वो एक आर्ट का इस्तेमाल करती हैं। उसके अलावा जब वो खाना हमारी टेबल पे पहुंचता है तो उसमें भी जो सलाद लगती है या खाना लगाते हैं किस ढंग से लगाएं, वो भी एक आर्ट है। मुझे लगता है हर औरत के अंदर एक आर्ट है, क्योंकि वो बच्चों को देखती है कि किस तरह से सजाना है, किस तरह से करना है, किस तरह से एक ड्राइंग रूम को अरेंज करना है घर में, वो आर्ट तो चल ही रही है। उसके अलावा अगर पेंटिंग करते हैं तो हॉबी क्लासेस भी चलती हैं पेंटिंग की, वो भी कर सकती हैं। उसके अलावा एक एक साल के सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, वो भी घर में रहने वाली ख़वातीन भी कर सकती हैं। और हमारे फ़ाइन आर्ट्स में भी हैं, एक साल का है और वो उसमें शाम को आना पड़ता है पाँच बजे से छः सात बजे तक के लिए, दो घंटे के लिए, तीन घंटे के लिए, तो आके यहाँ पर भी ज्वाइन कर सकती हैं अगर ट्वेल्थ किया हुआ है और टेंथ, उस तरह का उसमें मांगते हैं, क्वालिफिकेशन भी ज़्यादा नहीं है। और अगर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट है तो ट्वेल्थ करने के बाद यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। और काफ़ी ऐसी ख़वातीन हैं जो बच्चों के साथ बाद में आई हैं यहाँ पर, और यहाँ एज की कोई बाउंड्री नहीं है कि अगर वो थोड़ी प्रैक्टिस करें स्केचिंग की और वाटर कलर की तो वो कर सकती हैं। धीरे धीरे यहाँ पर वो चार साल का कोर्स भी कर सकती हैं। इस तरह से हर तरह से आर्ट तो उनके अंदर समाया हुआ है, कह सकते हैं उनकी ज्वेलरी में भी है। और ड्रेस भी जब पहनती हैं तो उनकी ड्रेस में भी नज़र आता है कि किस तरह से कलर लेना चाहिए, किस तरह की शर्ट होनी चाहिए, किस तरह की ड्रेस होनी चाहिए। तो मुझे लगता है आर्ट तो ख़वातीन के साथ जुड़ा हुआ है।
अच्छा, आ, ये बताइए, आपने जब अपने इस शौक़ की शुरुआत की थी और आप पेंटिंग आपने करना शुरू किया था, तब और अब में मतलब कितना फ़र्क है? अगर पेंटिंग कोई कर रहा है तो ब्रशेस भी काफ़ी मतलब चेंज हो गए हैं, रंगों में भी काफ़ी बदलाव आया है, तो आप क्या देखती हैं आज के उसमें कि क्या चेंजेस आए हैं और ब्रश वगैरह का यूज़ कैसे किया जाए अगर हम कोई अच्छी पेंटिंग बनाना चाह रहे हैं, ख़ास तौर से बिगनर्स के लिए?
आजकल हम ब्रशेस और कलर की बात करें तो पहले हमारे यहाँ सेबिल हेयर ब्रशेस बहुत आसानी से मिल जाते थे और अब सिंथेटिक ब्रशेस आने लगे हैं, लेकिन पुराने लोगों के पास सेबिल हेयर हैं जो वाटर कलर में इस्तेमाल होते हैं। वाटर कलर में हमें शीट्स का भी ध्यान रखना पड़ता है। हर शीट पे वाटर कलर ज़्यादा अच्छा नहीं होता। हैंडमेड शीट आती है या तो उस पर करते हैं हम लोग, या कैन शीट पे करते हैं, व्हाट्सपेन पेपर पे करते हैं। इस तरह से पेपर भी चुनने पड़ते हैं कि इस तरह से करा जाए। अगर हम कैनवस की बात करें तो कैनवस भी हमें डिसाइड करनी पड़ती है कि कितने कोट वाली कैनवस है और किस तरह से हमें अरेंज करनी है। तो उसकी भी अलग अलग कंपनीज़ हैं, उस उससे हमें वो कैनवस मिलती है। और उसके ऊपर हम जब ऑयल कलर से का इस्तेमाल करते हैं तो हमें हॉग हेयर और सेबिल हेयर दोनों के ब्रशेज़ आते हैं और उनके नंबर भी अलग अलग होते हैं, वो इस्तेमाल करने होते हैं।
अच्छा मोइन फ़ातिमा साहिबा, ऐसा भी होता है कि बहुत सी ख़वातीन हैं, उन्हें पेंटिंग का शौक़ तो है लेकिन उसे कैसे आगे बढ़ाएं और एक कारोबार में तब्दील कर दें ताकि उनसे कोई आमदनी भी हो सके, तो ऐसी ख़वातीन को आप क्या कहना चाहेंगी, कैसे शुरुआत करें कारोबारी एतबार से?
कारोबारी एतबार से मुझे लगता है कि उनने पेंटिंग का अगर शौक़ है तो ये कोर्स नहीं भी किया है तो कैनवस तो उठानी पड़ेगी और काम तो करना पड़ेगा, क्योंकि उसकी प्रैक्टिस तो बहुत ज़रूरी है। और किसी से हेल्प भी ले सकते हैं जो फ़ाइन आर्ट किए हुए उनसे कोई कुछ एक्सरसाइज करनी पड़ेंगी उन्हें, तब जाके वो एक पेंटिंग अपनी मुकम्मल बना सकते हैं और उसकी एग्जीबिशन भी कर सकते हैं, उसे कंपटीशंस में भी भेज सकते हैं। लेकिन वो बच्चे जो वो ख़वातीन जो फ़ाइन आर्ट का कोर्स कर रही हैं तो बेहतर तरीके से सीख भी लेते हैं यहाँ पे और करना भी शुरू कर देते हैं। बी एफ और एम एफ ए करने के बाद पेंटिंग में बच्चे अपनी एग्जीबिशन लगाते हैं और वो सक्सेस भी हैं। और उसके अलावा वो टीचिंग में भी जाते हैं और अपना काम भी शुरू कर देते हैं जो फ्रीलांस कहलाता है, जैसे इलास्ट्रेशन का काम है, क्योंकि हमारे यहाँ प्रैक्टिस स्केचिंग की बहुत होती है जिसके ज़रिए वो जो बनाना चाहते हैं या जो करना चाहते हैं। कुछ बच्चे ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में भी गए हैं, कुछ बच्चे हमारे वॉल पेंटिंग भी बनाते हैं, कहीं पे भी ऑन the spot जाके बना देते हैं। तो इस तरह की एक्सरसाइज हो रही हैं और होती रहेंगी ऐसा लगता है। और जो ख़वातीन बिल्कुल नहीं जानती हैं उनको घर पे कुछ ट्यूशन करके या छोटे छोटे सर्टिफिकेट कोर्स हैं वो करके ही ये काम शुरू कर सकती हैं। ऐसे आसान नहीं है कि हम कर लें आसानी से, इस तरह से नहीं है। उसकी एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है कि उनको करें और पूरा इंटरेस्ट हो उनका, तब वो सीख पाएंगी इस काम को। वैसे आसान नहीं है, ऐसे आसान नहीं है कि बगैर जैसे कहते हैं ना, गाना गाना तो घर में भी सीख लेते हैं, लेकिन सुर में गा रहे हैं, उसको सुर में बना रहे हैं या नहीं बना रहे हैं, ये डिपेंड करता है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से पेंटिंग का है कि कंपोजिशनली सेंस है या नहीं है, वो सब चीज़ें देखनी पड़ती हैं कि किस तरह से लैंडस्केप बनाने के लिए या फिगरेटिव आर्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा रियाज की ज़रूरत होती है। और रियाज या तो कॉलेजेस में आके होता है या घर में पूरे इंटरेस्ट के साथ करें तब होता है। ऐसे घर में रह के आसानी से वहाँ तक पहुँचना बहुत मुश्किल काम।
अच्छा, कई बार ख़वातीन की ये सोच भी हो जाती है, ख़ासतौर से शादी के बाद और जब वक्त निकलता चला जाता है कि बस अब तो उम्र हो गई है, अब हम क्या करेंगे। कई बार ऐसा भी होता है कि हम कोर्स भी कर लेते हैं कई तरह के, लेकिन उनको बस ठंडे डिब्बे में डाल देते हैं कि नहीं अब क्या करना है, बच्चों की उम्र है, इन्हें पढ़ाना है, इन्हें लिखाना है। तो उन ख़वातीन को आप क्या पैगाम देना चाहती हैं कि भाई, और ये भी होता है कई बार कि भाई ठीक है अगर शौक़ भी है तो चलो आज नहीं तो कल कर लेंगे, अभी घर के काम ज़्यादा ज़रूरी हैं, तो वो आज की बात को कल पे टालती रहती हैं। तो उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहती हैं कि भाई जो करना है वो आज ही करना है, कल पे ना टालें, अपने आप को आगे लाएं, अपनी सलाहियतों को बाहर लाएं, उनके लिए पैगाम बताएं।
अगर आज ख़वातीन की बात करें, जैसा आप बोल रहे हैं वो सही बात है, मेरे पास फ़ोन आते रहते हैं उन स्टूडेंट्स के जो हमारे यहाँ से बी एफ़ ए और एम एफ़ ए करके गए हैं, लेकिन उनके छोटे बच्चे होते हैं तो काम नहीं कर पाते। लेकिन वो जब बड़े हो जाते हैं तो कहती हैं मैडम क्या करें, तो मैं उनसे कहती हूँ घर में एक टेबल ही बिछा लें, उस पर या छोटा सा ईज़ल लगा लें, छोटी छोटी कैनवस पे काम करें पहले शुरुआत में, और धीरे धीरे कुछ ख़वातीन ने करना शुरू कर दिया है, वो करके फिर आ जाती हैं, पार्टिसिपेट करने लगती हैं या एग्जीबिशंस में पेंटिंग अपनी दे देती हैं, ग्रुप शोज़ में, धीरे धीरे फिर वो सोलो शोज़ भी कर लेती हैं, उस तरह से हो जाता है। लेकिन कुछ ख़वातीन जो सिंपल एम ए किसी चीज़ में किया है उन्होंने और वो घर में होती हैं, तो कुछ हमारी स्टूडेंट ऐसी भी हैं जो बच्चों वाली हैं और उन्होंने अब आके B F A M F A कर रही हैं। अभी बी एफ़ ए का बच्ची ने कंप्लीट किया, उसके दो बच्चे हैं, तो उस तरह से भी बाद में भी किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि जब आपने ट्वेल्थ किया है तभी आप बी एफ़ ए करें, तभी एम एफ़ ए करें। अगर आपका पूरी तरह से इंटरेस्ट है तब आप आ सकते हैं और फिर कर सकते हैं। यहाँ पे फैसिलिटीज़ हैं, जामिया में भी हैं और जगह भी हैं, एज की बाउंडेशन नहीं है। अगर ये मैं मैसेज देना चाहूँगी सारी ख़वातीन को कि वो बाद में भी कर सकती हैं अगर इंटरेस्ट है उनका तब। और उसके अलावा जो ख़वातीन यहाँ से करके जा चुकी हैं और नहीं कर रही हैं अभी काम, वो भी अब चाहें तो कर सकती हैं और धीरे धीरे उस आर्ट को फिर दोबारा से अपने उजागर कर सकती हैं, उसके अलावा शोज़ कर सकती हैं। और मैं चाहूँगी वो करें काम। जैसा हम भी तो अब घर में काम करते हैं, उसके बाद कॉलेज आते हैं, कॉलेज के बाद स्टूडियो में आके काम करते हैं। जब हम वक्त निकालना चाहते हैं तो निकल ही जाता है। और ये मेरा मैसेज है कि सब काम करें जितने स्टूडेंट हैं।
अच्छा मैम, आपने हमें इतनी सारी बातें पेंटिंग के बारे में बताई हैं, तो हम चाहेंगे कि आपकी जो एक कारीगरी है और जादूगरी है उसका छोटा सा नमूना हम भी देख लें।
बिल्कुल, मैं दिखाना चाहूँगी, कुछ स्केच करती हूँ, कुछ पेंटिंग करके आपको दिखाती हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका मोइन फ़ातिमा साहिबा, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हम अपने लिए कम से कम एक या दो घंटे तो निकाल ही सकते हैं, ख़ासतौर से अपने शौक़ के लिए।
बिल्कुल।
और ये सिर्फ शौक़ ही नहीं है, पेंटिंग एक ऐसी चीज़ है जिसे आप कारोबारी एतबार से भी अपना सकते हैं और घर बैठे भी आप अच्छा खासा पैसा कमा भी सकते हैं। आपका शुक्रिया हमारे नाज़रीन को, ख़ासतौर से ख़वातीन को इतनी अहम जानकारी फ़राहम करने के लिए। नाज़रीन, पिछली दफ़ा हम पहुँचे थे बनारसी दास चांदीवाला होटल मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट और वहाँ हमने मुलाकात की थी अक्षिता से, जिन्होंने हमें बहुत ही मज़ेदार सैलेड बना के दिखाया था। आज फिर हम आप पहुँचे हैं अक्षिता के ही पास, तो आइए करते हैं एक बार फिर से उनका खैर मकदम। अक्षिता, आपका एक मरतबा फिर इस्तकबाल है हमारे प्रोग्राम में।
Thank you so much.
अच्छा, पहले तो आपने हमें बड़ा अच्छा सा सैलेड बना के दिखाया था और बहुत ही न्यूट्रिशन से भरपूर भी था। आज आप हमें क्या बना के दिखाने वाली हैं?
पिछली बार की तरह आज मैं फिर से आपको एक न्यूट्रिशियस और हेल्दी सैलेड खिलाऊंगी जिसका नाम है चिकन सैलेड।
हम्म अरे वाह, सुनने में भी बड़ा अच्छा लग रहा है, तो चलिए बनाते हैं।
जी बिल्कुल। अब हम क्रंची चिकन सैलेड बनाना स्टार्ट कर रहे हैं, जिसके लिए मैंने इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। सबसे पहले मैंने लिया है चिकन थाई, जिसको मैंने रोस्ट कर दिया है, ऑलिव ऑयल में रोस्ट किया है मैंने। उसके बाद है croutons, lettuce leaves, cherry tomatoes, feta cheese, cucumber, olives, green and black, capers and banana chips. अब मैं आपको बताती हूँ कि ये सैलेड बनेगा कैसे। इसके लिए मैंने चिकन थाई ले ली थी, जिसको मैंने रोस्ट कर दिया था ऑलिव ऑयल में, जो कि बहुत हेल्दी है, जिससे कोई फैट भी नहीं है। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी चेरी टोमेटोज। चेरी टोमेटोज हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अब इसमें डालूंगी olives. Olives are rich in vitamin E. इसमें मैंने ग्रीन ऑलिव्स लिए हैं और ब्लैक ऑलिव्स लिए हैं। अब मैं इसमें डालूंगी श्रेडेड लेटस लीव्स। उसके बाद मैं डालूंगी इसमें cucumber. Cucumber is very good for our health, it keeps us hydrated. उसके बाद अब मैं इसमें डालूंगी इसकी ड्रेसिंग, जिसमें मैंने डाला है vinegar, mustard oil and olive oil. अब मैं इसको टॉस करूंगी। जैसा कि आप सोच रहे होंगे, इसमें मैंने क्रूटॉन्स क्यों नहीं डाले, बनाना चिप्स क्यों नहीं डाले। अब इसके बाद मैं बनाना चिप्स डालूंगी, क्योंकि अगर मैं उसको पहले ही डाल देती तो उनको सॉगी हो जाते। हमारे चिकन सैलेड का नाम है क्रंची चिकन सैलेड।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ बनाना चिप्स। अब मैं इसको फिर से टॉस करूँगी। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा सैलेड तैयार। इसकी सीजनिंग में हम डालेंगे इसके ऊपर सॉल्ट एंड पेपर और हम इसके फिर से टॉस करेंगे। आपको क्रंचीनेस की आवाज़ आ रही है इसमें? ये देखिए मेरा क्रंची चिकन सैलेड रेडी है। आपको कैसा लग रहा है देखने में?
भाई देखने में तो ये हमेशा की तरह बहुत ही अच्छा लग रहा है। हमेशा की तरह इसलिए कहा क्योंकि लास्ट टाइम जो आपने हमें सैलेड बना के दिखाया था और मैंने उसे टेस्ट भी किया था, तो वाकई वो देखने में भी और टेस्ट में भी यकीनन बहुत ही अच्छा था। तो ये भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब इसकी आप प्लेटिंग करेंगी?
जी बिल्कुल।
जी।
जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें मैंने चिकन डाला है, चेरी टोमेटो डाला है।
हम्म।
चिकन आपको अगर नॉन वेजिटेरियन है तो आप चिकन यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप नॉन वेज नहीं खा सकते हैं तो आप इसमें पनीर ऐड कर सकते हैं, वो उसका ऑल्टरनेटिव हो जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म। ऑल्टरनेटिव।
तो अगर आप चिकन नहीं खाते तो आप इसमें पनीर डाल के खा सकते हैं।
ये भी बहुत ही जल्दी बना दिया आपने, इसमें कोई टाइम नहीं लगा।
जी।
आजकल हम लोगों के पास इतना वक्त कहाँ होता है कि हम किसी डिश में इतना टाइम दें, और कोई डिश अगर इतनी जल्दी बन जाती है तो वाह, फिर क्या बात है।
जी बिल्कुल।
<laughs>
अब हम इसके ऊपर इसको गार्निश करेंगे फेटा चीज़ के साथ।
हम्म।
फेटा चीज़ गोट चीज़ होती है जो कि और हेल्दी होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो लगभग कि ये सैलेड बहुत ही हेल्दी है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
हम्म। वाह। अच्छा अम, अक्षिता, इसे हर एज ग्रुप का इंसान खा सकता है, है ना?
जी बिल्कुल, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इतना हेल्दी है, अगर कोई जिम जाता है तो इसके लिए और हेल्दी है, उसकी डाइट के लिए। अगर बूढ़े हैं तो चिकन इतना है टेंडर है कि इसे आप अच्छे से स्वॉलो कर सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
हार्ड चिकन नहीं है ये, ये अच्छे से टेंडराइज होता है क्योंकि हमने इसे ऑलिव ऑयल में बनाया है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। अच्छा, अगर ऑलिव ऑयल हमारे पास नहीं है एक परसेंट, तो हम किसी और चीज़ में भी इसको आ, मतलब फ्राई कर सकते हैं।
हम्म। आप नॉर्मल ऑयल भी ले सकते हैं, बट ऑलिव ऑयल एक हेल्दी तरफ से आ जाता है कि उसको अच्छे से हो जाता है वो।
जी चलें, तो अब इसको टेस्ट करने की बारी है और हमेशा की तरह मैं ही इसे टेस्ट करूंगी और आपको बताऊंगी इसकी ये कैसा है, कैसा बना है।
जी बिल्कुल।
हम्म भाई <laughs> मैं क्या बोलूं, <laughs> वैसे भी मैं खाने की बहुत शौकीन हूँ और इतना मज़ेदार आपने सैलेड बनाया है तो जाहिर सी बात है मेरा दिल चाह रहा है मैं इसे पूरा खा जाऊँ, लेकिन मैं इसे अभी नहीं खाऊंगी। बहुत बहुत शुक्रिया अक्षिता आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो आपने मुझे बुलाया।
और मुझे यकीन है जो हमारे नाजरीन हैं, ख़ासतौर से जो ख़वातीन हैं और ये प्रोग्राम देख रही हैं, इसे फटाफट बना लेंगी घर पे।
<laughs> जी ज़रूर, Thank you.
शुक्रिया आपका।
भाई शादी हो या कोई भी पार्टी, हम सब अपने लुक्स पर कितना ज़्यादा ध्यान देते हैं और सबसे ज़्यादा ध्यान तो ड्रेसिंग पर दिया जाता है। सबसे ज़्यादा खर्चा भी इन्हीं पर किया जाता है। लेकिन अक्सर क्या होता है कि खाते पीते वक्त कभी कभार हमारे कपड़ों पर कुछ दाग लग जाते हैं और कभी-कभी तो ये दाग इतने ज़िद्दी होते हैं कि इनको साफ़ करना दुश्वार हो जाता है और ये डिटर्जेंट से भी साफ़ नहीं होते। तो जनाब इन्हें साफ़ करने के लिए आप सबसे पहले दो चम्मच बेकिंग सोडा लें और उसमें एक चम्मच पानी डालकर एक पेस्ट बना लें और जहां दाग है वहां इस पेस्ट को लगा दें, फिर इसे रगड़ दें तो इससे दाग आसानी से छूट जाएगा और आप अपनी फेवरेट ड्रेस फिर से पहन सकेंगी।
लम्हा दर लम्हा गुजरता ही चला जाता है, वक्त खुशबू है, बिखरता ही चला जाता है। वाकई जनाब, वक्त की रफ्तार और चाल को किसने समझा है। देखिए ना, हमारी मुलाकात भी यहीं पर मुकम्मल हुई, लेकिन ये मुलाकात हम तभी कामयाब समझेंगे जब हमें ये लगेगा कि आपको वो सब चीज़ें जो हम बताते हैं अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए, आप उससे फैज़याब हो रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं। फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर होगी आपसे मुलाकात, फिर लिए चलेंगे आपको कुछ एक्सपर्ट्स के पास। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।